हेलो एवरीवन, आज हम सातवीं कक्षा की उड़ान कार्यपुस्तिका में भूगोल विषय के कार्यपत्रक को अच्छी तरह से समझेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें और अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में दिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो देखिए शुरुआत करते हैं, दक्षता दी है यहाँ। वायुमंडल के संगठन एवं संरचना का वर्णन करते हैं। यहाँ पर वायुमंडल का संगठन और उसकी संरचना कैसे हुई है इसको समझाया गया है। यहाँ देखिए ये लड़की है, है ना, और हमें ये क्या दिखा रही है, यहाँ पर ये हमें दिखा रही है कि हमारे वायुमंडल में जो है गैसों की कितनी कितनी मात्रा उपलब्ध है। नाइट्रोजन यहाँ दिखाया गया है 78% है, यानी 78% है। कार्बन डाइऑक्साइड 0.03% है और आर्गन जो है आर्गन 0.93% है और अन्य सभी गैसें 0.04% है। इसमें ऑक्सीजन नहीं दिखाई गई है, है ना, ऑक्सीजन भी आनी चाहिए थी। यहाँ 21% ऑक्सीजन होती है, 21% ऑक्सीजन, ठीक। अब हम आगे चलते हैं और यहाँ पर देखिए क्या कहा है कि वायुमंडल में पाई जाने वाली गैसों को अवरोही क्रम में लिखिए। अवरोही क्रम का मतलब क्या होता है बताओ? हम्म, घटते हुए क्रम में। तो अवरोही क्रम में हमें लिखना है, यानी सबसे बड़ा फिर छोटा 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 इस तरह से। तो ये हम यहाँ लिखेंगे। इसमें सबसे पहले नाइट्रोजन है, है ना, तो हम लिखेंगे नाइट्रोजन 78%। उसके बाद होती है ऑक्सीजन, नाइट्रोजन 78%, ऑक्सीजन है 21% यानी 21% और नाइट्रोजन है 78% और आर्गन जो है वो है 0.93% और कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड लिख लीजिए आप, मैं वैसे ही आपको समझा रही हूँ कि किस तरह से लिखना है। अन्य सभी, अन्य सभी में क्या आ जाता है 0.04, यानी ये जो ऊपर दिया गया है बच्चों आपको ये सब लिखना है। इसमें ऑक्सीजन नहीं है, बस ऑक्सीजन आप नाइट्रोजन के बाद लगा दीजिए, ठीक। यहाँ से देख के आपको ये यहाँ पर लिखना है। अब यहाँ इसने दिया है आगे कि वायुमंडल में पाई जाने वाली विभिन्न परतों के नाम बताइए। यहाँ विभिन्न परतों के नाम पूछे हैं इसने। अब यहाँ इसने दे भी रखा है, ये देखिए, ये सारे यहाँ पर देखो दे रखे हैं, कौन कौन से मंडल हैं सारे यहाँ दे रखे हैं। ये बहिर्मंडल है, और यहाँ पर बाह्य मंडल दे रखा है, इसी तरह से है मध्य मंडल और ये समताप मंडल, ये सारे मंडल जो है वो इसने दे रखे हैं। यहाँ क्षोभ मंडल है, ये देखो ये रहा, है ना। तो हम इन्हें लिखेंगे और कैसे लिखेंगे, सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे अक्षोभ मंडल, पांच मंडल है ये, अक्षोभ मंडल, दूसरा है समताप मंडल, आगे है मध्य मंडल, उसके बाद है बाह्य मंडल और उसके बाद है बहिर्मंडल। बहिर्मंडल ऐसे आ जाए, मैं के ऊपर रह आएगा बच्चों ये, ठीक। यहाँ लिख के दिखाऊं क्या, ब ही र यहाँ आ जाएगा, ठीक है, बहिर्मंडल ऐसे आएगा। अब आगे नेक्स्ट है कि कौन सी वायुमंडलीय परत वायुयानों को उड़ाने के लिए सबसे उपयुक्त होती है, ये होता है समताप मंडल, यहाँ आ जाएगा। आगे इसने यहाँ दिया है उचित मिलान कीजिए, कॉलम क को कॉलम ख से मिलाना है। जीवनदायिनी गैस जो हमें जीवन देती है वो होती है ऑक्सीजन। सबसे महत्वपूर्ण परत कहा है इसने कि सबसे महत्वपूर्ण परत कौन सी है, तो परत में जो है एक बार इनको पढ़ेंगे हम। परत में यहाँ आ जाता है अक्षोभ मंडल। हरित गृह प्रभाव का कारण है कार्बन डाइऑक्साइड। ओजोन परत, ओजोन गैस। सबसे ऊपरी परत पूछी है इसने, वो है यहाँ पर बहिर्मंडल। अब ये हमने यहाँ पर जो है वो मिलान कर दिया है इनका। अब आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है इसने कि वायुमंडल हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है। तो बच्चों इसमें हम लिखेंगे वायुमंडल हमारे लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। इसी मंडल के कारण ही पृथ्वी पर जीवन संभव हुआ है। वायुमंडल में ही सभी प्रकार की जीवनदायिनी गैसें पाई जाती हैं। इसी के कारण पृथ्वी पर फसलें, पेड़ पौधे, जंगल विकसित हुए हैं। अब आगे आ जाता है कार्यपत्रक चार।
और इसमें दिया है दक्षता, विभिन्न आपदाओं जैसे भूकंप है, बाढ़, सूखा आदि के दौरान किए जाने वाले बचाव कार्य को विस्तार से बताते हैं। आपदाओं तथा विपत्ति के कारकों का विचार व्यक्त करते हैं। तो अब यहाँ पर देखो बच्चों, भूकंप आ जाता है, बाढ़ आ जाता है या सूखा है, तो इसकी यहाँ पर कुछ चित्र दिखाए गए हैं। और ये चित्र एक नंबर चित्र है। इसमें बताइए एक बार आपको क्या दिखाई दे रहा है। भूकंप आया हुआ है, सारा सामान अस्त व्यस्त है, मकान टूटे हुए नजर आ रहे हैं। अब दूसरे चित्र को देखते हैं। चित्र दो में हमें पानी ही पानी नजर आ रहा है और गाड़ियां भी पानी में डूबी हुई नजर आ रही है, मकान भी पानी में डूबे हुए नजर आ रहे हैं, है ना। तो ये बाढ़ का जो है सीन दिखाया गया है, बाढ़ है। अब यहाँ चित्र तीन को देखते हैं। चित्र तीन में आग लगी हुई है और यहाँ पर चित्र चार में बच्चों सुनामी आई हुई है। अब इसने यहाँ पर कहा है, ये रहा कि ऊपर दिए गए चित्रों को ध्यान से देखो और बताइए आप इनमें क्या देख पा रहे हैं। क्या देख रहे हैं हम, पता है? अभी जो ऊपर मैंने बताया है वही चीज़ें हम इसमें देख रहे हैं। यानी कि पहला जो चित्र था उसमें भूकंप देखा है हमने, दूसरे में हमने बाढ़ का दृश्य देखा है, यहाँ आग लगी हुई है ये दृश्य देखा है, और इसमें घ में आ जाएगा सुनामी आई हुई है। अब आगे इसने कहा है कि तुमने इनमें जो आपदाएं जैसे बाढ़, सुनामी, भूकंप, आग, गैस लीकेज या औद्योगिक आपदा आदि आप देख पा रहे हैं, उनके कारणों के बारे में बताइए। कारण बताना है कि किस कारण से होता है। तो इसमें एक तो कारण है प्रकृति के साथ छेड़छाड़। आजकल मनुष्य प्रकृति के साथ बहुत ज़्यादा छेड़छाड़ कर रहा है। प्रकृति के साथ छेड़छाड़ ये लिखेंगे। दूसरा हम लिखेंगे वनों का कटाव। वन काट रहा है मनुष्य, इसके कारण भी जो है ये आपदाएं आती हैं। सूखा है, बाढ़ है, भूकंप है, ठीक है। और आ जाता है इसके अलावा रसायनों का प्रयोग, रसायनों का प्रयोग। और है अत्यधिक औद्योगिकरण। यहाँ अब आगे हम लिखेंगे घ में अत्यधिक औद्योगिकरण, औद्योगिकरण।
ऐसे लिख देना आपको, ठीक है। अब आगे है यहाँ कि अब इन आपदाओं को मानवीय और प्राकृतिक कारणों के आधार पर छांटिए। अब ये छांटनी है आपदाएं, मानवीय आपदा कौन सी है, प्राकृतिक आपदा कौन सी है। तो एक बार देखिए, यहाँ इनमें दिखा भी देती हूँ आपको, छांटने में इजी रहेगा। जैसे बाढ़ है वो प्राकृतिक आपदा में आएगी बच्चों, यहाँ पर बाढ़ आएगी, ठीक। सुनामी है, ये भी प्राकृतिक आपदा है। भूकंप है, ये भी प्राकृतिक आपदा है, इसमें मानव कुछ नहीं कर सकता, है ना। आग है, ये मानवीय आपदा है। गैस लीकेज है, मानवीय आपदा है। और जैसे औद्योगिक आपदा है वो भी इसमें मानवीय आपदा में ही आ जाएंगी। ये आपको यहाँ पर लिख देना है, जो ये जगह दे रखी है, मैंने यहाँ पर लिखा नहीं है, आपको खुद ही लिखना है। आगे इसने कहा है कि इन आपदाओं से होने वाले नुकसान की सूची बनाए। अध्यापक विद्यार्थियों के समूह बनाकर अलग अलग आपदा पर लिखने के अवसर दें। तो यहाँ पर आपकी क्लास में देखो चार समूह है, यहाँ ये चार समूह बनाए जाएंगे बच्चों, और आपके टीचर आपको ये अच्छे से करवाएंगे। यानी इसमें समूह बनाकर इसने कहा है कि विद्यार्थियों के समूह बनाकर अलग अलग आपदा पर लिखने के अवसर दें, कि किसी बच्चे को बाढ़ पर दे दिया है ना, कि इसके नुकसान क्या हैं। तो जैसे मैं यहाँ पर आपको समझा रही हूँ कि इसका नुकसान एक तो है जान माल की हानि होती है, जान माल की हानि, धन की हानि, संपत्ति का नुकसान, नई नई बीमारियां होना, प्रदूषण का बढ़ना, वर्षा न होना, जलवायु असंतुलन। तो ये इस तरह से काफ़ी नुकसान है इसके आपदाओं से होने वाले, और ये आप यहाँ पर भी लिख भी सकते हैं। अब आगे यहाँ देखिए क्या लिखा है कि कल्पना करो अगर स्कूल समय के दौरान भूकंप आ जाए। अब स्कूल में हो आप और भूकंप आ जाए तो आप अपने बचाव के लिए क्या करेंगे? आइए चित्रों के माध्यम से समझें कि भूकंप के दौरान क्या करें और क्या ना करें। तो ये आपको जानकारी होना बहुत ज़रूरी है बच्चों। चित्र को देखा, यहाँ पर देखो इसने कहा है चित्र को देखा, भूकंप आने पर जो करना चाहिए उसके सामने चित्र को देखा की जगह देखो आएगा। चित्र को देखो, भूकंप आने पर जो करना चाहिए उसके सामने टिक, और जो नहीं करना चाहिए उसके सामने क्रॉस का निशान लगाओ, यानी गलत का निशान लगाना है। तो देखिए इन चित्रों को ध्यान से देखो। यहाँ पर इस चित्र में आप क्या देख रहे हैं? यहाँ पर एक लड़का है और बिजली की तारों के पास, खंबे के पास खड़ा है, है ना। और भूकंप आया तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, हमें बिजली की तारों से दूर रहना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए ये व्यक्ति घर के अंदर खड़ा है, तो ऐसा भी नहीं करना चाहिए, हमें घर से बाहर निकल जाना चाहिए। या लिफ्ट है, मान लो ये लिफ्ट में खड़ा है तो लिफ्ट में भी कभी भी भूकंप आए तो हमें लिफ्ट यूज़ नहीं करनी है। अब आगे है, यहाँ पर देखो सभी भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं और बाहर आ गए हैं, खुले मैदान में भाग कर आ गए हैं, है ना। तो हमें खुले मैदान में चला जाना चाहिए, ये बिल्कुल सही है। अब यहाँ पर देखो ये एक लड़का बाहर खड़ा है और यहाँ पर कोई ऊपर बिल्डिंग से नीचे कूदने का प्रयत्न कर रहा है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। जो है बिल्डिंग से या घर से नीचे कूदना नहीं चाहिए। अब आगे यहाँ पर देखिए बच्चों, ये एक मेज के नीचे बैठा है, है ना, एक बच्चा। तो हमेशा जब भी भूकंप आए और हम घर में हों तो हमें इसी तरह से किसी मेज के नीचे छुप जाना चाहिए। इस तरह से जैसे ये बैठा है ना, ऐसे ही मेज़ के नीचे बैठ जाना चाहिए। तो ये करेक्ट है। अब यहाँ पर देखिए खिड़कियाँ बंद कर रखी है इसने, खिड़कियों के पास खड़ा भी नहीं होना चाहिए, खिड़की दरवाजे बंद नहीं करने चाहिए। ये क्रॉस करेंगे हम। अब यहाँ देख रहे हैं हम कि बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं, इनके पास जो है वो व्यक्ति खड़े हैं, तो जो बड़ी बिल्डिंग है उनके पास बिल्कुल भी खड़े नहीं होना चाहिए। यहाँ पर जो सीन दिया गया है ना, सभी एक बार यहाँ ऊपर करके दिखा देती हूँ। ये देखो, ये वाला जो चित्र है, सभी जो है अपने ऊपर सर के ऊपर इस तरह से हाथ करके यहाँ पर इस तरह से बैठे हैं, तो इस तरह से हमें ज़रूर बैठ जाना चाहिए। अपने ये गाय को जो है खोलने की कोशिश कर रहा है, तो बच्चों ये बिल्कुल सही है। कोई भी हमारे यहाँ पशु है तो उसको हमें खुला छोड़ देना चाहिए। और यहाँ पर देखो कार में ड्राइविंग कर रहे हैं, तो ये काम बिल्कुल नहीं करना चाहिए। उस टाइम ड्राइविंग बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए जब भूकंप आ, आया हुआ हो। तो बच्चों आगे दिया गया है यहाँ पर कार्यपत्रक पाँच, और ये करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, समझेंगे इसे। तो हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।